चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन भी दबाएं ताकि नए वीडियो की सूचनाएं आपको मिलती रहें। जय संतोषी मां। दोस्तों, आपका स्वागत है। आइए जानते हैं कि आज आपकी राशियां क्या कहती हैं और आपका दिन कैसा रहेगा। शुरुआत करते हैं आज के पंचांग से। 5 अगस्त 2024 सोमवार का दिन, श्रावण मास शुक्ल पक्ष की प्रतिपदा तिथि शाम छह से तीन बजे तक रहेगी। इसके बाद द्वितीया तिथि शुरू होगी। आश्लेषा नक्षत्र दोपहर तीन इक्कीस बजे तक रहेगा। उसके बाद मघा नक्षत्र शुरू हो जाएगा। आज का राहु काल, जो दिन का सबसे अशुभ समय माना जाता है, शाम सात चालीस से नौ अठारह तक रहेगा। आज का अभिजीत मुहूर्त, जो दिन का सबसे शुभ समय है, दोपहर बारह चौछह से बारह अट्ठाईस तक रहेगा। आज चंद्रमा दोपहर तीन इक्कीस तक कर्क राशि में रहेगा। इसके बाद सिंह राशि में प्रवेश करेगा और सूर्य कर्क राशि में ही रहेंगे। 5 अगस्त 2024 सोमवार, आज आप विशेष रूप से हल्के मूड में रहेंगे और सभी समस्याओं का सामना मुस्कान के साथ करेंगे। आज आप किसी विवाद में मैत्रीपूर्ण मध्यस्थ की भूमिका भी निभा सकते हैं। आपकी उपस्थिति से खुशियों और चहल-पहल का माहौल रहेगा और आप शाम की पार्टी की जान बनेंगे। नेटवर्किंग के लिए आज का दिन बहुत ही लाभदायक है। आपकी बातचीत और आत्म अभिव्यक्ति स्वाभाविक रूप से आपके साथ रहेगी, जिससे आप अपने आकर्षण और करिश्मे से किसी का भी दिल जीत सकते हैं। आज वह धन प्राप्त हो सकता है जिसका आपको इंतजार था, जिससे आर्थिक बोझ कम होगा। दोस्तों के साथ अच्छे समय का आनंद लें, लेकिन अधिक खर्च करने से बचें। हालांकि आप अपने नए प्रशंसकों के साथ मजा ले रहे हैं, लेकिन घरेलू मामलों के प्रति भी सचेत रहें। कुछ रिश्तों में मुद्दों की संभावना हो सकती है, जिससे बहस हो सकती है। नुकसान या चोरी से बचने के लिए कीमती सामान पर कड़ी नजर रखें। आपकी एकाग्रता और विवेक इस समय आपका साथ देंगे। इस समय आपका मन व्यक्तिगत मामलों, परिवार और प्रियजनों के इर्द गिर्द घूम रहा है, इसलिए आप अतीत या पारिवारिक मामलों पर चर्चा करने में रुचि ले सकते हैं। मानसिक काम करने के लिए आपको एकांत की जरूरत है। आराम करें और ध्यान केंद्रित करने की कोशिश करें। आप में से कुछ के लिए यह समय निजी जीवन में अजीब घटनाओं के कारण तनावपूर्ण या चिंताजनक हो सकता है। आप किसी भी घरेलू कार्य के लिए पूरी तरह से तैयार हैं। यदि कल के कामों पर आज ही थोड़ा विचार कर लिया जाए तो अच्छे परिणाम मिलेंगे। अपने विचारों में सकारात्मकता बनाए रखें, इससे आपका मानसिक शांति बनी रहेगी। आज दीर्घकालिक लाभ की योजना पर भी पारिवारिक विचार विमर्श हो सकता है। पिछले कुछ समय से चली आ रही किसी चिंता का समाधान मिलने से मानसिक शांति प्राप्त होगी। इससे नकारात्मक सोच का प्रभाव आपके जीवन पर पड़ सकता है, जिससे हर काम में कठिनाइयां आ सकती हैं। घर की सजावट में बदलाव करके ऊर्जा को परिवर्तित करने की कोशिश करें। आपको उन क्षेत्रों को सुधारने का मौका मिलेगा जिनमें आप कमजोर महसूस करते हैं।
योग्य लोगों का साथ मिलने से आपके विचारों में सुधार दिखेगा। सतर्क रहने की आवश्यकता है, क्योंकि आपके काम का श्रेय किसी और को मिल सकता है। परिवार में चल रहे विवादों के कारण चिंता हो सकती है। सेहत में सुधार लाने के लिए कड़ी मेहनत करें। आज का दिन आपके लिए चुनौतियों से भरा रहेगा, इसलिए किसी भी निर्णय को जल्दबाजी में न लें। अपने खानपान पर विशेष ध्यान दें। अगर कोई आपको निवेश संबंधी सलाह देता है तो उस पर बहुत सोच विचार कर अमल करें। आपकी कोई महत्वपूर्ण जानकारी खो सकती है। वैवाहिक जीवन में चल रही समस्याओं से राहत मिलेगी। आपके खर्चों के कारण आपकी बचत प्रभावित हो सकती है। रिश्तेदारों के साथ संबंधों को मधुर बनाकर रखें। सोसाइटी या सामाजिक गतिविधियों से जुड़े विवादों को किसी मध्यस्थ की सहायता से हल करें, अन्यथा स्थिति बिगड़ सकती है। साथ ही अपने गुस्से पर काबू रखें और शांति से बातचीत को सुलझाएं। अब बात करते हैं लव लाइफ की। आज आप अपने पार्टनर के लिए अपना प्यार दिखाने के लिए खर्चीला तरीका अपना सकते हैं और इसे सार्वजनिक रूप से प्रदर्शित कर सकते हैं। आप अपने पार्टनर की उपलब्धियों का जश्न मनाने के लिए एक सरप्राइज पार्टी का आयोजन कर सकती हैं। इन योजनाओं में कुछ छोटी मोटी बाधाएं आ सकती हैं, लेकिन आपके पार्टनर को उनकी खुशी में आपकी भागीदारी और आपके गहरे प्यार के बारे में कोई संदेह नहीं रहेगा। आप अभी पार्टी करने के मूड में हैं और इस समय आप आसानी से नेटवर्किंग और नए दोस्त बनाने में सक्षम हैं। आपका आकर्षण और फ्लर्टिंग स्वभाव आपको नए समूहों, सामाजिक गतिविधियों या शायद एक यात्रा की ओर ले जा सकता है। इस उत्साह और रोमांस के बीच अपने परिवार को न भूलें। अपने भाई बहन, कजिन, सहयोगियों या जो भी आपके दिमाग में हो, उनसे फोन पर बातचीत करें या उनके लिए एक पत्र लिखें। कीमती संपत्ति के बारे में सतर्क रहें और उन लोगों को कुछ भी उधार न दें जिन पर आप भरोसा नहीं करती। अभी आपके प्रेमी, अच्छे दोस्त और परिवार के लोग आप पर अधिक ध्यान देंगे। अपने साथी से बातें करें और अपने दिल की हर बात उनसे साझा करें। उनसे दिल की बात कहने में बिल्कुल भी झिझके नहीं। अब बात करते हैं करियर की। आज आपकी सभी आर्थिक चिंताएं दूर हो जाएंगी, क्योंकि आपको वह मुआवजा प्राप्त होगा जिसका आप लंबे समय से इंतजार कर रहे थे। कड़ी मेहनत के फलस्वरूप आपके वेतन में वृद्धि होगी। एक छोटी यात्रा की भी संभावना है, जिसे आप नेटवर्किंग और अपने व्यावसायिक अवसरों को बढ़ाने के रूप में इस्तेमाल कर सकते हैं। आप इस समय आकर्षण से भरपूर हैं। सेल्स प्रस्तुतियां या छोटी बैठकों में आपके लिए सकारात्मक प्रभाव देखने को मिल सकता है। सामाजिक रूप से अपने समूह के बाहर निकलें और दिलचस्प नए अवसरों के साथ नए लोगों से मिलें।
अपनी बढ़ती हुई एकाग्रता का लाभ उठाएं। आपको अपने विचारों और दुविधाओं को सुलझाने के लिए एकांत की आवश्यकता है। अपनी समस्याओं को किसी मित्र, सहकर्मी या बॉस के साथ साझा करें। यदि आप अभी अपनी सहकर्मियों से ज्यादा बात नहीं कर रही हैं तो परिवार और जीवन साथी के साथ बातचीत करें। आज आप व्यस्त रहेंगे, लेकिन सार्थकता के साथ। आप अपने सभी कार्यों को जल्दी पूरा करने में सक्षम हैं, लेकिन आप असावधानी, बेचैनी और सुस्ती भी महसूस कर सकते हैं, जिससे आपके बकाया कार्य और जिम्मेदारियां बढ़ सकती हैं, भले ही आपके पास अधिक समय हो। अब बात करते हैं सेहत की। दिन की शुरुआत सामान्य होगी, लेकिन आप पिछले कुछ दिनों से नियमित रूप से किए गए योग का प्रभाव महसूस करेंगे। दिन के अंत तक आप अपनी आध्यात्मिक और मानसिक स्थिति से जुड़ सकते हैं। बहुत अधिक दवाइयां न लें, क्योंकि इससे आपका लीवर प्रभावित हो सकता है। रियल स्टेट में आज निवेश करना सही रहेगा। रियल स्टेट में आज आप निवेश कर सकते हैं, लेकिन फिर भी किसी भी महत्वपूर्ण निर्णय को लेने से पहले जांच पड़ताल करें। बात करें स्टॉक मार्केट में निवेश की या फिर ट्रेडिंग की, तो आज सही दिन है। आज आप स्टॉक मार्केट में निवेश कर सकते हैं। स्टॉक मार्केट या ट्रेडिंग आज आप कर सकते हैं। आज का उपाय यह है कि आप गरीबों को दान करें, विशेषकर गुड़ और चने का दान करें, जो शुभ रहेगा। जीवन में हमेशा सकारात्मक सोच के साथ आगे बढ़ें। आपका दिन शुभ हो।